विंटर के सीज़न में आलू और मटर इतने अच्छे लगते हैं ना, और इसे हम जिस तरीके से बनाएँ उस तरीके से अच्छे लगते हैं। तो आज मैं पनीर को भी फेल करने वाली एक ऐसी रेसिपी आपके लिए लेकर आई हूँ, जिसे देखने के बाद आप तुरंत ही किचन में जाकर इसे बनाने वाले हैं, क्योंकि इतनी इजी भी है और इतनी टेस्टी कि मार्केट की हो या पार्टी की, आप सारी सब्जियाँ भूलने वाले हैं। इसे बनाने के लिए हमने एक पैन में लेना है दो बड़े चम्मच के लगभग तेल। अब इसमें ये इस तरह से छोटे-छोटे कटे हुए जो आलू है, कच्चे आलू हैं, हमको इन्हें फ्राई करना है इसमें। तो तेल आप अपने हिसाब से ले सकते हैं, क्योंकि हम इसी तेल में सब्जी भी बनाएंगे और इसी तेल में फ्राई भी करना है। तो जो इसके आलू जो हम फ्राई करेंगे और नीचे इसकी जो खुरचन लगेगी ना, इससे और भी ज़्यादा टेस्टी बनने वाला है। अगर आप नॉन स्टिक पैन में बनाएंगे तो ये फिर और भी ज़्यादा क्रिस्पी और कुरकुरे बनेंगे। तो ये देखिए आलू को अब हमें धीरे-धीरे क्या करना है, फ्राई करना है। इतना भी नहीं कि बिल्कुल ऊपर कोटिंग आ जाए और ये कड़क हो जाए, ऐसा वाला फ्राई हमें इसको बिल्कुल भी नहीं करना है। तो ये देखिए बढ़िया से ये फ्राई होने शुरू हो गए हैं और ये जो खुरचन हमारे पैन में लग रहा है ना, इससे ये सब्जी का जो टेस्ट है और भी बढ़िया आने वाला है। तो बस आप इसे थोड़ा सा और कुक कर लें जिससे कि ये कच्चे ना रह जाएं। अब आलूओं के जब हमारे उबलने लगे ना, मतलब आपको लगने लगे कि अब बहुत कच्चे नहीं हैं, तब इसमें एक कटोरी भर के साथ में ही डालना है हमको मटर। मटर अलग से फ्राई नहीं करना है, किसी भी चीज़ को ओवर फ्राई नहीं करना है हमको। और मटर भी इसके साथ में ही इतने बढ़िया से कुक हो जाएंगे और ना ही बहुत ज़्यादा फ्राई होंगे, क्योंकि बहुत फ्राई होने से मटर सूखे सूखे हो जाते हैं और हमको वैसे बिल्कुल भी नहीं करने हैं। तो ये देखिए आलू और मटर एकदम हमारे फ्राई बोल दें, कुक बोल दें, तो ये दोनों ही चीज़ें हो चुकी हैं। मटर और आलू दोनों अच्छे से कुक हो गए हैं। इन्हें निकाल लेते हैं अब हम बाहर। तो अगर आप और भी ज़्यादा मटर डालना चाहते हैं तो डाल सकते हैं। और अब हम इन सभी आलू और मटर को निकाल देंगे बाहर। अब इसी तेल में हम डालेंगे एक छोटी चम्मच जीरा, एक छोटी चम्मच सौंफ, दो कटी हुई हमने यहाँ पर हरी मिर्च ली है और इसको अच्छे से भूनना है। कोई भी खड़े मसालों का इस्तेमाल हम नहीं करेंगे। एक बारीक कटा हुआ हमने यहाँ पर प्याज ले लिया है, जो कि बहुत ही फाइनली चॉप करना है आपको। सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करना है। आप ये बिल्कुल ना सोचें कि जो हमने आलू हमारे ये जो चिपक गए हैं इससे सब्ज़ी हमारी मतलब बेकार हो जाएगी, बिल्कुल भी नहीं, बहुत अच्छी बनेगी। और जब ये ग्रेवी बनेगी ना तो ये सब निकल जाने वाला है। तो बस इस प्याज को हमें अच्छे से भूनना है, बहुत ज़्यादा कलर वगैरह डार्क नहीं करना है। अब हल्का सा जब ये प्याज भी गोल्डन हो गई है तब हम इसमें डालेंगे टमाटर का पेस्ट। तो टमाटर का पेस्ट ही आपको यहाँ पर इस्तेमाल करना है। तो दो से तीन टमाटर को ग्राइंड कर लें और इस तरह से प्यूरे या फिर पेस्ट डाल दें।
तो ये देखिए, जैसे ही टमाटर की ग्रेवी गई ना, वैसे ही ये जो नीचे हमारा आलू लगा हुआ था ना, वो अपने आप ही बाहर निकलना शुरू हो गया है और इसके साथ में ही ये भी मिक्स हो जाएगा। और अब हमें ये टमाटर को अच्छा भूनना है जब तक कि हमारा ये तेल ना निकलने लगे सब्ज़ी से। आप इस रेसिपी में बटर का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, इससे ये सब्ज़ी और भी ज़्यादा टेस्टी लगेगी। तो बटर कभी-कभी घर पे नहीं होता है तो फिर इस रेसिपी को हम कैसे बनाएं, तो तेल से भी बना सकते हैं आप। अब इसमें डाल देंगे हल्दी पाउडर आधी छोटी चम्मच, एक छोटी चम्मच लाल मिर्च का पाउडर, गरम मसाला एक चम्मच। तो मसाले आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। साथ में डाल देंगे नमक। नमक डालने से मसाले जल्दी और अच्छे से कुक हो जाते हैं। थोड़ा सा पानी डालकर इसे मिक्स करना है और मसालों के साथ में हमें सारी ग्रेवी को अच्छे से कुक्ड कर लेना है। तो बहुत ज़्यादा ताम-झाम नहीं है इस सब्जी में, ना ही खड़े मसाले हैं, ना ही कोई और इंग्रेडिएंट। बस एक बार में ये सारी चीज़ें आपको तैयार कर लेना है। बस आपको टमाटर पीसने हैं बस। तो ये देखिए, बढ़िया से मसालों को भून लेना है हमको। मसाले हमारे बहुत ही बढ़िया तरीके से भुन गए हैं। तेल हमने बहुत ज़्यादा नहीं डाला था क्योंकि आधा तो हमारे फ्राई होने में निकल गया और बाकी का हमने सब्जी बनाने में इस्तेमाल कर लिया। अब ये जो मटर और आलू है ये भी हमने डाल दिए हैं। मसालों के साथ इन्हें अच्छे से कोट करना है और एक से दो मिनट के लिए भूनना है। वैसे तो आप इस सब्जी को डोसा बनाने में भी इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर आप ऐसे ही ड्राई भी खा सकते हैं, लेकिन हम इसे ग्रेवी वाला बना रहे हैं जो कि आप राइस में, पुलाव में, तहरी में, रोटी पराठे किसी में भी सर्व कर सकते हैं। और इतनी टेस्टी, इतनी यमी बनती है ना कि आप हर दिन बनाना पसंद करेंगे। तो ये देखिए, मसालों को हमने अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब एक से दो मिनट हमने इसे भूनने दिया है। अब हम इसमें आवश्यकता अनुसार पानी डालेंगे। ग्रेवी की थिकनेस आपके ऊपर है, कितनी गाढ़ी या फिर कितनी आपको रखनी है। तो सारा मसाला अच्छे से भुन चुका है, आलू मटर भी मिक्स होकर अच्छे से भुन गए हैं। अब यहाँ पर मैंने लिया है ये दो कप के लगभग पानी। बहुत ज़्यादा हम पतली ग्रेवी नहीं करेंगे, मीडियम कंसिस्टेंसी की रखनी है हमको। तो ये देखिए, बहुत अच्छे से हमने इसको मिक्स कर लिया और आप इसका कलर देख रहे हैं, हमने इसमें कोई भी अलग से कोई भी चीज़ ऐड नहीं की है। इसके बाद भी बहुत ही बढ़िया रिच कलर आ रहा है और बहुत ही बढ़िया उबाल भी आ गया है। ग्रेवी की कंसिस्टेंसी देख सकते हैं आप, शाइनिंग देख सकते हैं और मटर हमारे कितने बढ़िया लग रहे हैं। अब इसमें हम डालेंगे एक चम्मच चीनी, जो कि बिल्कुल ऑप्शनल है। इसे डालने से काफ़ी टेस्ट इन्हेंस होता है। अब कसूरी मेथी भी डाल दिया है हमने। यहाँ पर आप चीनी की जगह पर टोमेटो सॉस का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। उससे ये सब्ज़ी जो है ना एकदम बैलेंस्ड बनती है और बहुत ही बढ़िया सा टेस्ट आता है। तो ये देखिए, बहुत ही टेस्टी, मुँह में पानी लाने वाली हमारी ये आलू मटर की ग्रेवी वाली सब्ज़ी एकदम तैयार हो चुकी है।
आप इसकी तरी देख सकते हैं ना। अब आप इसे रोटी में खाएं, पराठे में खाएं, जैसे चाहे वैसे खाएं, लेकिन इस तरीके से आप एक बार ये रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और अगर आप भी ऐसे ही बनाते हैं तो वो भी मुझे कमेंट बॉक्स पर ज़रूर बताइएगा। तो है ना हमारी लाजवाब विंटर स्पेशल आलू और मटर से बनी हुई टेस्टी सी ये ग्रेवी वाली सब्जी। तो जल्दी से किचन में जाएं और इसे बनाएं। रेसिपी कैसी लगी कमेंट बॉक्स पर बताएं। मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thanks for watching.